हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं क्रूड ऑयल के बारे में। तो दोस्तों क्रूड ऑयल जो है उससे कई तरीके की चीज़ें बनती हैं। सबसे पहली बात, पेट्रोल बनता है, डीजल बनता है। इसी के अलावा गाड़ियों के अंदर जो ऑयल पड़ता है वो ऑयल भी इसी से निकलता है। रॉकेल भी इसका जो है वो बाई प्रोडक्ट हम कह सकते हैं। तो इससे कई तरीके की, तमाम तरीके की चीज़ें बनाई जाती है। तो ये जो क्रूड ऑयल है ये बाहर कैसे निकाला जाता है और फिर इसको रिफाइनरी तक कैसे पहुंचाया जाता है, तो दोस्तों इस पूरे सफ़र के बारे में हम बात करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल को फटाफट कर दीजिए सब्सक्राइब, जिसका नाम है sahi jawab. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो क्रूड ऑयल होता है वो जनरली पोरस रॉक्स के बीच में होता है, यानी कि ज़मीन के काफ़ी ज़्यादा नीचे जो रॉक्स एक दूसरे से बहुत ज़्यादा बाइंड नहीं होते हैं, उनके बीच में गैप्स होती हैं, ऐसे रॉक्स के बीच में ये जो क्रूड ऑयल है वो ट्रैप हो जाता है। तो जो ऑयल वेल्स ढूंढने वाले लोग हैं या जहां पर क्रूड ऑयल हो सकता है ये ढूंढने वाले जो लोग हैं वो सालाना बहुत ज़्यादा पैसा इसमें डालते हैं। अलग-अलग जगहों पर क्रूड ऑयल जो है वो ढूंढने की कोशिश करते हैं और अगर उनको ऐसा लगता है कि यहाँ पर क्रूड ऑयल हो सकता है तो वहाँ पर फिर एक वेल ड्रिल की जाती है, एक बोरवेल को वहाँ पर ड्रिल किया जाता है। लेकिन ये आपकी पानी की बोरवेल जैसे ड्रिल करते हैं इतना आसान नहीं होता है। अक्सर ये जो ऑयल है ये आपको समुद्र के तल में या किसी बहुत बीहड़ जंगल में या रेगिस्तान में ऐसी जगहों पर ये मिलता है। तो ऐसी जगह पर ये सारी ड्रिलिंग मशीनरी को लेके जाना, वहाँ पर वो ड्रिल करना और फिर उसके अंदर जो ज़रूरी इंफ्रास्ट्रक्चर है, अंदर पाइप डालने पड़ते हैं, ऊपर जो है वो पंप वगैरह लगाने पड़ते हैं, पूरा का पूरा एक स्टेशन बनाना पड़ता है और साथ ही साथ उसको ट्रांसपोर्टेशन के लिए पाइपलाइन वगैरह का भी खर्चा आता है। तो ये एक बहुत बहुत कॉस्टली जो है वो चीज़ होती है, एक बहुत कॉस्टली प्रोसेस होती है। और तो और किसी भी जगह पर अगर आपको क्रूड ऑयल निकालना है तो तमाम तरीके के लाइसेंस लगते हैं। तो ये सब कुछ करने में बहुत पैसा खर्च हो जाता है। तो मान लीजिए कि अगर कहीं पर उनको ऐसी आशंका है कि वहाँ पर जो है वो क्रूड ऑयल हो सकता है, तो फिर वहाँ पर सबसे पहले तो सब कुछ देखा जाता है कि यहाँ से सबसे करीबी जो है वो पोर्ट कौन सा है। अगर समंदर में है तो करीबी पोर्ट कौन सा है, अगर किसी बीहड़ इलाके में है तो ह्यूमन सेटलमेंट कहाँ है, सबसे बड़ा शहर कहाँ है, तो ये सब कुछ देखा जाता है। वहाँ पर उस पूरे जगह की रेकी की जाती है, यानी कि सारी चीज़ें वहाँ की जान ली जाती है।
और ये भी अनुमान लगाया जाता है कि वहाँ पर कितना बड़ा जो है वो रिजर्वायर आपको मिल सकता है, यानी कि क्रूड ऑयल का कितना बड़ा आपको वहाँ पर जो है वो रिजर्वायर मिल सकता है, वहाँ पर कितना क्रूड ऑयल हो सकता है, इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है, या वो लोग अंदाज़ा लगाते ही हैं। क्योंकि देखिए, अगर बहुत थोड़ा सा क्रूड ऑयल है और वहाँ पर अगर वो पूरा प्लांट लगाएंगे, पूरा वो मशीनरी लगाएंगे, वेल खोदेंगे, उसको निकालेंगे, और अगर इतना क्रूड ऑयल है ही नहीं कि उनका जो लागत है वो भी निकल सके, तो कोई मतलब नहीं बनता है। अगर वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में क्रूड ऑयल मौजूद है जिससे कि उनकी सारी लागत निकल सकती है, उनको मुनाफा मिल सकता है, तो ही वहाँ पर जो है वो खुदाई की जाती है। तो इसके लिए बहुत बड़े-बड़े जो है वो ड्रिलर्स को मंगाया जाता है। फिर वो जो ड्रिलर्स हैं वो ज़मीन के नीचे काफ़ी नीचे तक खोदते चले जाते हैं और जैसे जैसे खोदते चले जाते हैं इसके अंदर पाइप भी लगाए जाते हैं जो कि एंटी लीक पाइप होते हैं, इसमें से कोई भी चीज़ लीक नहीं हो सकती है। तो इस तरीके के पाइप्स जो हैं वो वहाँ पर लगते जाते हैं ऊपर तक, और जैसे ही उनको नीचे क्रूड ऑयल जो है वो मिल जाता है तो फिर उनकी जो खुदाई है वो थोड़ी सी और वो नीचे तक लेके जाते हैं। क्योंकि होता यह है कि मान लीजिए आपको क्रूड ऑयल मिल गया साढ़े तीन सौ फीट की दूरी पर, हालांकि इतने ऊपर नहीं मिलता है, मैं बस एग्जांपल दे रहा हूँ, लेकिन मान लीजिए साढ़े तीन सौ फीट की जो गहराई है वहाँ पर आपको क्रूड ऑयल मिल गया, आपने वहीं पर खुदाई रोक दी, तो होता यह है कि जैसे साल बीतते हैं आप उसमें से क्रूड ऑयल खींचते हैं तो क्रूड ऑयल की लेवल नीचे नीचे जाने लगती है, तो फिर आप उसे खींच नहीं पाएंगे। तो अगर आपको साढ़े तीन सौ फीट पर ही क्रूड ऑयल लगा है तो आप खोदते खोदते पाँच सौ फीट तक जाने चाहिए, तब आपको ये वहाँ का जो भी क्रूड ऑयल है उसका आखिरी खतरा भी आप खींच सकते हैं। वरना तो अगर बहुत ऊपर तक आपने ड्रिल मारी है और नीचे तक नहीं गए हो तो आप कुछ ही सालों बाद आपकी जो रिफाइनरी है वो बंद हो सकती है, या जो भी आपने प्लांट लगाया है वो बंद करने की नौबत आ सकती है। और साथ ही साथ इसमें प्रॉब्लम ये होता है कि ये जो क्रूड ऑयल निकलता है ये सभी का मिक्सचर होता है, इसके अंदर खुद क्रूड ऑयल भी होता है, इसके अंदर लिक्विफाइड गैस भी होती है और इसके अंदर पानी भी होता है। तो ये तो खैर रिफाइनरी को करना पड़ता है, लेकिन इस सभी को हैंडल करके उनको फिर जो है वो अपने पाइपलाइन के ज़रिए उसको जो है वो रिफाइनरी तक पहुंचाना पड़ता है। तो कई बार ये जो पाइपलाइंस है ये बनाने के लिए भी बहुत बहुत बड़ा खर्चा आता है, क्योंकि ये पाइपलाइंस बड़े ही केयरफुली बनानी पड़ती है, क्योंकि इस स्टेज पर ये जो क्रूड ऑयल है किसी सोने से कम नहीं होता है। तो ये पाइपलाइन जो है वो बेहद सुरक्षित बनाई जाती है, सुरक्षित बनाना ही पड़ता है, और फिर उनको जो है वो किसी एक मेन स्टेशन तक पहुंचाया जाता है, जहां पर इन पाइपलाइंस के ज़रिए जो भी क्रूड ऑयल निकलता है फिर उसको ट्रेन के वैगन्स में भरा जाता है या ट्रक्स में भरा जाता है, और वो ट्रक्स फिर आगे रिफाइनरी तक जाते हैं।
तो कई बार होता यह है कि जो लोग ऑयल को निकालते हैं उनकी खुद की ही रिफाइनरी होती है, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ लोग सिर्फ क्रूड ऑयल को निकालते हैं और बाकी फिर रिफाइनरी के ऊपर छोड़ देते हैं कि आपको इसमें से पेट्रोल बनाना है पेट्रोल बनाओ, डीजल बनाना है डीजल बनाओ, जो बनाना है बनाओ, लेकिन वो हमारी जिम्मेदारी नहीं है, वो बस क्रूड ऑयल को बेच देते हैं उनको। तो ये सबसे बड़े हमारे यहाँ पर कौन प्रोड्यूसर है, ये सारे जो अरब कंट्रीज़ हैं, मिडल ईस्ट के सारे कंट्रीज़ हैं, उनके पास काफ़ी सारे रिजर्वायर्स हैं। तो आज के ज़माने में वो कंट्रीज़ अगर इतनी ज़्यादा रिच है तो उसका एकमेव कारण उनका क्रूड ऑयल ही है। तो वो कंट्री जो है वो ज़्यादा फ्लरिश हो गई क्योंकि उनको ह्यूमन सेटलमेंट के इर्द गिर्द ही वो जो भी उनका क्रूड ऑयल है वो मिल गया था। लेकिन जो क्रूड ऑयल आपको बहुत डीप सी में वगैरह मिलता है तो वो फिर ट्रांसपोर्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसी की वजह से कई बार जो है वो ऑयल के कंटेनर शिप जो होते हैं उनका भी इस्तेमाल किया जाता है ताकि वो ज़्यादा चीप ट्रांसपोर्ट उनको मिल सके। लेकिन इसमें ख़तरा क्या होता है कि अगर वो ऑयल टैंकर कहीं से लीक हो गया तो पूरे समंदर के अंदर क्रूड ऑयल फैल जाता है और फिर बायोडाइवर्सिटी को भी उसका बहुत ज़्यादा जो है वो हानि पहुंचती है, बहुत ज़्यादा फटका पड़ता है। तो दोस्तों फ़िलहाल के दौर में हमारे पास कई देशों के पास जो है वो क्रूड ऑयल के रिजर्वायर्स हैं, लेकिन वो देश अभी भी उनको बाहर नहीं निकाल रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको ये लगता है कि आने वाले समय में अगर ये सारे मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ में से रिजर्वायर ख़त्म हो जाए तो हम क्रूड ऑयल को बेच बेच के अगली सबसे बड़ी पावर बन सकते हैं। तो छोटे छोटे देश जैसे कि वियतनाम वगैरह हैं, इनके पास भी क्रूड ऑयल के काफ़ी बड़े बड़े जो हैं वो रिजर्वायर्स मौजूद हैं। अफ़गानिस्तान के पास भी मौजूद है, लेकिन वो कंट्रीज़ ने अब तक उसको खोदना जो है वो चालू नहीं किया है। खैर, आपका जो वियतनाम वगैरह जो है वो अभी भी क्रूड ऑयल निकाल रहे हैं, लेकिन उनको शायद उतना बड़ा बायर नहीं मिल पा रहा है। लेकिन अमेरिका जैसी कंट्रीज़ हैं, उनके पास भी बहुत बड़े बड़े रिजर्वायर्स उनको मिल चुके हैं, लेकिन फिर भी वो निकालते नहीं हैं। हमारे पास भी बॉम्बे हाई मुंबई के पास जो है वो हमारे पास भी है। इसके अलावा हमारे पास बे ऑफ बंगाल में भी दो चार जगहों पर रिजर्वायर्स हमको मिल चुके हैं, लेकिन हमने भी अब तक उनको निकालना शुरू नहीं किया है। इसी के साथ साथ चाइना के जो साउथ चाइनीज़ सी है उसके अंदर भी बहुत बड़ी मात्रा में जो है वो क्रूड ऑयल होने की आशंका जताई जाती है। लेकिन खैर, अब जो समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे लोग ये रियलाइज़ करते जा रहे हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो फॉसिल फ्यूल्स हैं उनको इस्तेमाल अब नहीं कर सकते हैं, वो ख़त्म होने वाले हैं और इसका जो है वो ग्लोबल वार्मिंग में बहुत बड़ा योगदान रहने वाला है। तो इसको हम कट ऑफ करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आने वाला समय हो सकता है कि इलेक्ट्रिक कारों का ही होने वाला है। तो अब आगे का इसका जो फ्यूचर है वो कुछ प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि आने वाले समय में फॉसिल फ्यूल से चलने वाली गाड़ियाँ कितनी बच जाएंगी और आने वाले समय में फॉसिल फ्यूल को कितनी जो है वो कीमत मिल सकती है।
तो खैर ये तो सारी आगे की बातें हैं, लेकिन दोस्तों अभी के लिए मैंने आपको बता दिया है कि क्रूड ऑयल को निकाला कैसे जाता है और फिर उसको ट्रांसपोर्ट कैसे किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।